इस वीडियो में hacksaw frame और ब्लेड के बारे में जानकारी लेंगे। जिन पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे वो है introduction of hacksaw, hacksaw frame, construction of hacksaw frame, types of hacksaw frame, description as per BIS, hacksaw blade introduction, material of hacksaw blade, specification of hacksaw blade, types of hacksaw blade, grade of hacksaw blade, setting of hacksaw teeth, selection of hacksaw blade और प्रिकॉशन ऑफ hacksaw blade, इन सभी पॉइंट के ऊपर विस्तार पूर्वक जानकारी लेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। सबसे पहले वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम hacksaw frame के बारे में जानते हैं। Introduction of hacksaw frame. Hacksaw एक मुख्य औजार होता है जिसका प्रयोग वर्कशॉप में अतिरिक्त जो मटेरियल होता है वो काटने के लिए किया जाता है। hacksaw से मटेरियल काटने की क्रिया को स्वाइंग कहते हैं। इसके दो प्रमुख पार्ट होते हैं, एक फ्रेम और दूसरा ब्लेड। सबसे पहले हम जानते हैं hacksaw frame के बारे में। hacksaw frame अंग्रेजी के अक्षर यू के आकार का होता है, जिसको प्राय माइल्ड स्टील से बनाया जाता है और उसके ऊपर केस हार्ड किया जाता है। इसका मुख्य प्रयोग hacksaw blade को सही पोजीशन में बांधने के लिए किया जाता है। कंस्ट्रक्शन ऑफ hacksaw frame, इसमें हम जानेंगे hacksaw frame की कंस्ट्रक्शन कैसी होती है और उनके पार्ट के नाम क्या है, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। दोस्तों, इस तरह से वो hacksaw frame होती है। सबसे बड़ा जो पार्ट होता है हैंडल, इसका प्रयोग हाथ से पकड़कर स्वाइंग करने के लिए किया जाता है। दूसरा है फ्रेम, तीसरा विंग नट। विंग नट का प्रयोग hacksaw blade को टाइट पकड़ करने के लिए किया जाता है। और उसके बाद आता है ये जो पोर्शन है, इसको बोलते हैं फिक्स ब्लेड होल्डर, और जो आगे पीछे होता है इधर का, उसको एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर बोलते हैं। और जिस पिन में ब्लेड फिट होती है उसको रिटेनिंग पिन कहा जाता है। और इस तरह से ये hacksaw frame की बनावट होती है। अब हम जानते हैं इसके टाइप्स के बारे में। सबसे पहले है फिक्स hacksaw frame, दूसरा adjustable hacksaw frame और तीसरा deep cutting hacksaw frame. इस तरह से तीन प्रकार होते हैं इसके। सबसे पहले अब हम जानते हैं फिक्स hacksaw frame के बारे में। इस प्रकार के hacksaw frame को एक ही धातु के टुकड़े से उसके दोनों सिरे 90 डिग्री में मोड़ा दी, मोड़ दिया जाता है।
इसमें एक ही साइज के hacksaw blade को फिट कर सकते हैं। यह hacksaw बाकी hacksaw से ज़्यादा मजबूत होती है। इसको फ्लैट में भी बनाया जाता है, स्क्वायर पाइप और राउंड पाइप में भी बनाया जाता है। अगला है adjustable hacksaw frame. इस प्रकार का hacksaw frame धातु के दो टुकड़े से बनाया जाता है, जिसको आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं। इसलिए इस प्रकार के hacksaw blade में, फ्रेम में भिन्न भिन्न साइज के ब्लेड फिट कर सकते हैं और यह भी फ्लैट और ट्यूब में पाई जाती है। Deep cutting frame, इस प्रकार के hacksaw frame fix hacksaw frame की तरह ही होती है, परंतु इसके दोनों सिरे अधिक लंबाई में मुड़े होते हैं। इस प्रकार के hacksaw frame का प्रयोग अधिक गहराई में स्वाइंग क्रिया करने के लिए किया जाता है। ज़्यादा गहराई में अगर स्वाइंग करना है तो इस फ्रेम का प्रयोग किया जाता है। अब हम जानते हैं डिस्क्रिप्शन एच पर B I S. B I S के अनुसार A B C D E इस पांच प्रकार से इसका डिस्क्रिप्शन किया जाता है। उसकी जो फ्रेम होती है वो पांच प्रकार की होती है और इसमें 250 एम एम से लेकर 300 एम एम तक की ब्लेड फिट कर सकते हैं। सबसे पहले इसमें है type A open grip adjustable hacksaw frame, दूसरा type B close grip adjustable hacksaw frame, type C straight grip adjustable hacksaw frame, type D straight grip non adjustable hacksaw frame और type E deep throat non adjustable hacksaw frame. इस तरह के होते हैं। सबसे पहला है open grip adjustable hacksaw frame. इसका जो ग्रिप होता है, जो हैंडल होता है, वो इस तरह से ओपन होता है, इसीलिए उसको open grip adjustable hacksaw frame कहते हैं। दूसरा है type B close grip adjustable hacksaw frame. इसका जो ग्रिप है, जो हैंडल है, वो बिल्कुल क्लोज रहता है नीचे से, इसीलिए इसको क्लोज ग्रिप कहलाते हैं। तीसरा है straight grip adjustable hacksaw frame. इसका जो ग्रिप है, जो पकड़ने का हैंडल है, वो बिल्कुल स्ट्रेट है और ये adjustable hacksaw frame है। Straight grip non adjustable hacksaw frame, इसका जो ग्रिप है बिल्कुल स्ट्रेट है, लेकिन ब्लेड जो, जो फ्रेम जो है वो नॉन एडजस्टेबल है। और उसके बाद है deep throat non adjustable hacksaw frame. ज़्यादा गहराई में अगर करना है तो इसका प्रयोग किया जाता है डीप थ्रोट का, लेकिन ये नॉन एडजस्टेबल रहती है, उसमें एक ही साइज के ब्लेड फिट कर सकते हैं। तो इस तरह से इसका डिस्क्रिप्शन किया जाता है। अब हम जानते हैं इसके hacksaw blade इंट्रोडक्शन के बारे में।
hacksaw blade एक प्रकार का स्टील की पत्ती होती है जिसके दोनों सिरों पर एक एक सुराख बना रहता है। इसके एक या दोनों किनारे पर भी आकार के दांते कटे होते हैं। कार्य के अनुसार ये भिन्न भिन्न साइज में पाए जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो इसमें। इसके जो पार्ट है बिल्कुल इस तरह से है। दोनों साइड इसके पिन होल किया रहता है और पिन होल का जो सेंटर होते हैं दोनों पिन होल का, उसमें उसकी लंबाई मेजर करते हैं। इस तरह से ये ब्लेड होती है। यह ब्लेड प्राय high carbon steel, high speed steel और लो अलाई स्टील से बनाए जाते हैं। कार्य के अनुसार इसके ऊपर हार्ड और टेम्पर कर दिया जाता है। इसका स्पेसिफिकेशन होता है hacksaw blade का, वो इस तरह से होता है। Length of blade, thickness of blade, width of blade, pitch of blade, इस चार तरह से इसका स्पेसिफाइड किया जाता है। इसको लेंथ ऑफ ब्लेड में इसकी लंबाई 250 mm एंड 300 mm में उपलब्ध है। थिकनेस ऑफ ब्लेड 0.63 mm से 0.8 mm तक है। विड्थ ऑफ ब्लेड में 13 mm से 16 mm तक और पिच ऑफ ब्लेड में, पिच का मतलब होता है दो नज़दीकी जो टीथ होते हैं वहाँ की जो दूरी है उसको पिच कहते हैं। जो नज़दीकी टीथ होते हैं वहाँ की जो दूरी है उसको पिच कहते हैं। पिच होता है 0.8 mm, 1 mm, 1.4 mm और 1.8 mm, इस तरह से उसको पिच होता है और इससे उसको स्पेसिफाइड किया जाता है। और जो दोनों होल दोनों होल होते हैं ब्लेड के, उनके सेंटर की दूरी को मेजर किया जाता है और वो 250 mm और 300 में पाई जाती है। तो इस तरह से ये hacksaw frame का स्पेसिफाइड हो गया। Types of hacksaw blade, hacksaw blade के प्रकार कितने हैं उसके बारे में अब हम जान के जानकारी लेते हैं। सबसे पहला है flexible blade, all hard blade, flexible centre blade और स्प्रिंग बैक ब्लेड। इस तरह से चार ब्लेड पाए जाते हैं। तो सबसे पहला है फ्लेक्सिबल ब्लेड। इस प्रकार के hacksaw blade में केवल दांतों वाला भाग ही हार्ड और टेम्पर कर दिया जाता है और पिन होल और ब्लेड की पूरी बॉडी को सॉफ्ट और टफ रख दिया जाता है, जिससे इस प्रकार का ब्लेड झटकों को आसानी सहन कर सकता है और जल्दी टूटता नहीं है। इस ब्लेड को टेस्ट करने की विधि इस प्रकार होती है। 60 mm का जो राउंड होता है उसको आप लपेट कर इस तरह से देख सकते हो, ये उसकी टेस्टिंग होती है।
उसके बाद आते हैं हार्ड ऑल हार्ड ब्लेड। इस प्रकार के ब्लेड में केवल पिन होल का छोड़कर पूरा ब्लेड को हार्ड और टेम्पर कर दिया जाता है। पिन होल को छोड़कर बाकी सब पूरे ब्लेड को हार्ड और टेम्पर कर दिया जाता है। ज़रा सा झटके लगने से यह ब्लेड टूटता है, इसलिए इसको चलाते समय ध्यान रखना पड़ता है कि इस पर झटका ना लगे। और इसको टेस्ट इस प्रकार से किया जाता है, जिसका रेडियस 125 mm है, ऐसा एक राउंड लेके उसके ऊपर आप लपेट कर इसको टेस्ट कर सकते हैं। ये उसकी टेस्ट करने की एक मेथड होती है। उसके बाद आते हैं फ्लेक्सिबल सेंटर ब्लेड। इस प्रकार के ब्लेड में दांतों के सिरों व ब्लेड के पिछले सिरों को ब्लेड की लंबाई तक हार्ड तथा बाकी भागों को स्प्रिंग टेम्पर कर दिया जाता है। इसका जो ब्लेड का हिस्सा है और ऊपर का जो हिस्सा है उसको हार्ड करते हैं और बाकी जो हिस्सा होता है बचा बीच का उसको टेम्पर करते हैं। और इस ब्लेड को इस तरह से टेस्ट किया जाता है। हंड्रेड एम एम का एक राउंड लेकर उसको बिल्कुल यू आकार में मोड़ दिया जाता है। ये उसकी टेस्टिंग एक मेथड है। उसके बाद आते हैं स्प्रिंग बैक ब्लेड। इस प्रकार के ब्लेड में दांतों वाले भाग को हार्ड किया जाता है तथा ब्लेड के बाकी भाग को स्प्रिंग टेम्पर कर दिया जाता है। सिर्फ इसमें जो टीथ होते हैं उसको हार्ड करते हैं और बाकी पूरी ब्लेड को टेम्पर करते हैं। और इसको भी टेस्ट इस तरह से किया जाता है। हंड्रेड एम एम का एक राउंड लेके उसमें आप लपेट सकते हो और इसको देख सकते हो कि ये ब्लेड कौन सी है करके। तो इस तरह से इसके प्रकार हो गए। अब हम जानते हैं ग्रेड के बारे में। hacksaw blade का ग्रेड जो टीथ होते हैं उसका जो पीच होता है उसी के ऊपर इसका डिपेंड होता है। और ये grade coarse pitch blade, medium pitch blade, fine pitch blade और वेरी फाइन पिच ब्लेड, इस चार तरह से उसके ब्लेड अवेलेबल है ग्रेड के हिसाब से। सबसे पहला जो है वो कोर्स पिच ब्लेड। इस ग्रेड के ब्लेड पर प्रत्येक इंच में 14 टीथ कटे होते हैं, जिससे धातु बहुत जल्दी कटती है। इस ग्रेड वाले ब्लेड का अधिकतर प्रयोग मोटी और मुलायम धातु काटने के लिए किया जाता है, जैसे कि पीतल, तांबा, एल्यूमिनियम, इस तरह की धातु काटने के लिए किया जाता है। भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार इसका जो पिच होता है 1.8 mm होता है। मीडियम पिच ब्लेड, इस ग्रेड के ब्लेड पर प्रत्येक इंच में 18 दांते होते हैं। इस ग्रेड वाले ब्लेड का मुख्य प्रयोग साधारण कार्य के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग माइल्ड स्टील और कास्ट आयरन को काटने के लिए किया जाता है। भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार इस पर 1.4 mm पिच के दांते कटे होते हैं।
फाइन पिच ब्लेड, इस ग्रेड के ब्लेड पर प्रत्येक इंच में 24 दांत टीथ कटे होते हैं। इस ग्रेड वाले ब्लेड का अधिकतर प्रयोग मीडियम कार्बन स्टील को काटने के लिए किया जाता है। भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार इसका जो पिच होता है वो है वन एम एम होता है। वेरी फाइन पिच ब्लेड, इस ग्रेड के ब्लेड पर प्रत्येक इंच में 32 टीथ कटे होते हैं। इस ग्रेड वाले hacksaw blade का अधिकतर प्रयोग पतली जो गेज की सीट होती है या पाइप होती है तथा हार्ड धातु काटने के लिए किया जाता है। भाई भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार इस पर 0.8 एम एम के पिच के दांते कटे होते हैं। तो इस तरह से ये ग्रेड हो गया। अब हम जानते हैं इसके सेटिंग के बारे में। hacksaw blade पर दांतों को दाएँ और बाएँ ओर मोड़ने की क्रिया को सेटिंग कहते हैं। hacksaw blade पर दांतों की सेटिंग में निम्नलिखित कारण होते हैं। सबसे पहला जो कारण होता है वो hacksaw blade पर दांतों की सेटिंग होने से ब्लेड अपनी बॉडी की मोटाई से अधिक मोटाई में काटेगा, जिससे ब्लेड कट में फंसता नहीं है। सेटिंग करने से ब्लेड की जो थिकनेस होती है उससे ज़्यादा थिकनेस में कट नहीं पड़ जाता है, इसलिए वो फिट नहीं होता। hacksaw blade पर दांतों की सेटिंग होने के कारण इसका प्रयोग करते समय फ्रिक्शन कम पैदा होता है, जिससे ब्लेड अधिक समय तक कार्य करता है। hacksaw blade पर दांतों की सेटिंग होने से ब्लेड को चलाने में सुविधा होती है और ब्लेड को कम ताकत लगती है। hacksaw blade पर दांतों की सेटिंग होने से वह अधिक गहराई तक कटिंग कर सकता है। यदि ब्लेड पर दांतों की सेटिंग न की गई तो वह अपनी चौड़ाई से आधे से अधिक नहीं काट पाएगा और कट भी ठीक से नहीं लग पाएगा। इस तरह से सेटिंग करते हैं। Setting of hacksaw teeth, stagger set और वेवी सेट, इस दो तरह से hacksaw blade की सेटिंग की जाती है। सबसे पहले हम स्टैगर सेट के बारे में जानते हैं। इस प्रकार के सेट वाले ब्लेड पर एक या दो दांते दाएँ तथा एक या दो दांते बाएँ मोड़ मुड़े होते हैं और इसी क्रम में पूरे ब्लेड पर सेटिंग की होती है। इस सेटिंग वाले ब्लेड प्राय जनरल पर्पज के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं।
अगला है वेवी सेट। इस प्रकार के सेट वाले ब्लेड पर दांतों की एक लहर बन जाती है। इस सेटिंग वाले ब्लेड विशेषता ट्यूब और पतली जो सीट होती है वो काटने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इस तरह से ये होता है। 0.8 मिलीमीटर पिच वाले ब्लेड हमेशा वेवी सेट पे पाए जाते हैं और 1 एम mm वाले जो पिच वाले जो ब्लेड होते हैं वो स्टैगर्ड और वेवी सेट में पाए जाते हैं और 1 एम mm से अधिक पिच वाले जो ब्लेड होते हैं वो हमेशा स्टैगर्ड सेट पे पाए जाते हैं। ये बात हमेशा आप ध्यान में रखिएगा। Selection of hacksaw blade. Hacksaw blade का सिलेक्शन कैसे करते हैं इसके ऊपर हम हम जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जिसका पिच 1.8 mm है और टीथ पर इंच है 14, उसको वह ब्लेड जो होती है वो soft material like brass, bronze, copper के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इस तरह से उसको सिलेक्शन करना है आपको। 1.4 mm पिच वाले जो ब्लेड है जिसका टीथ जो होते हैं वो 18 होते हैं, वो हमेशा माइल्ड स्टील और कास्ट आयरन में प्रयोग में लाना चाहिए। 1 mm वाले जो पिच के ब्लेड होते हैं वो हमेशा मीडियम कार्बन स्टील पे प्रयोग लाना चाहिए, जिसका टीपीआई जो होता है वो 24 होता है। और 0.8 mm वाले जो पिच वाले जो ब्लेड होते हैं जिसमें टीथ की संख्या 32 होती है वो हमेशा high carbon steel, alloy steel, thin sheet और पाइप ट्यूब आदि काटने के लिए प्रयोग में लाना चाहिए। इस तरह से आपको ये ब्लेड का सिलेक्शन करना है। प्रिकॉशन, स्वाइंग करते समय क्या क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए इसके बारे में अब हम जानते हैं। hacksaw blade को बड़ी सावधानी से ठीक तनाव देकर फ्रेम में बांधना चाहिए, अर्थात ब्लेड को फ्रेम में ना अधिक कसना चाहिए और ना अधिक ढीला रखना चाहिए। हमेशा ये बात ध्यान में रखिए कि ना अधिक कसना है और ना अधिक ढीला रखना है। जाप को वाइस में बांधते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जाब वाइस के जा से अधिक बाहर ना निकल, निकले। जाप के अनुसार सही ग्रेड का ब्लेड का प्रयोग लाना चाहिए। hacksaw को झटके के साथ नहीं चलाना चाहिए। hacksaw का प्रयोग करते समय कूलेंट का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। चलाते समय यदि ब्लेड टूट जाए तो नए ब्लेड का प्रयोग नहीं करना चाहिए और दूसरा पुराना ब्लेड लेकर ही कट को पूरा करना चाहिए। यदि नए ब्लेड का प्रयोग पुराने ब्लेड के कट में करेंगे तो वह फंस सकता है और टूटने का चांस अधिक होता है। दोस्तों, इस प्रकार हमने आपको पूरी जानकारी दी है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। Thank you.